Hello everyone, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में हम basically I B P S P O mains और I B P S clerk mains की जो रिजल्ट डेट है वो कब तक होगी या क्या एक्सपेक्टेड है उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि हम सबको पता ही है कि ट्वेंटी सेकेंड को जो अभी हुआ है I B P S P O का मेंस और ट्वेंटी फिफ्थ को जो हुआ है I B P S clerk का मेंस। एंड I hope आप सब लोगों का अच्छा गया होगा मेंस। और S B I P O का भी जो है वो मेंस का रिज़ल्ट आ गया है, तो कंग्रेचुलेशन उन लोगों को जिनका वो क्लियर हो गया। एंड I hope अब आप लोग इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ठीक है। तो अभी जब से जब से ही I B P S P O का मेंस हुआ है ट्वेंटी सेकेंड को, उसके बाद से ही मतलब डिस्कशंस होने चालू हो जाते हैं कि क्या कट ऑफ रहेगी, क्या मेंस की डेट रहेगी, मतलब रिज़ल्ट की डेट क्या रह सकती है, क्या होगी। तो मैं उसके बारे में कुछ बात करता हूँ। तो अगर लास्ट ईयर का हम देखें तो last year I B P S P O जो मेंस हुआ था वो हुआ था फोर्थ फेब को, और एटीन्थ फेब को उसका जो है वो रिज़ल्ट आ गया था। तो आप सीधे देखिए कि fourteen days. But last year क्या हुआ था कि क्योंकि काफ़ी कुछ डिले हो गया था और हम सबको पता ही है कि जो साइकिल है इनकी वो ये है कि इनको ये फर्स्ट अप्रैल तक जो है वो फाइनल रिज़ल्ट देने होते हैं। तो इस वजह से लास्ट ईयर काफ़ी जल्दी हुआ था कि रिज़ल्ट जल्दी दे दें, तो क्योंकि उसके बाद फिर इंटरव्यू हो, इंटरव्यू का प्रोसेस भी काफ़ी चलता है, एक महीने तो लग जाता है, फिर उसके बाद उसका रिज़ल्ट आता है, तो इसलिए काफ़ी जल्दी हुआ था। <clears throat> But इस बार जो अगर हम देखें तो I B P S P O का जो मेंस है वो ट्वेंटी सेकेंड को हो गया है। तो मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी देंगे कि ट्वेल्व फोर्टीन डेज़ में दे देंगे, बट आप हंड्रेड परसेंट एक्सपेक्ट कर लीजिए कि टेंथ फेबररी या उससे पहले जो है वो रिज़ल्ट आ जाएगा, क्योंकि तब तक काफ़ी टाइम हो जाएगा और तब तक रिज़ल्ट भी आराम से निकल जाएगा। तो मतलब फोर्टीन फिफ्टीन डेज़ तो नहीं मानिए, बट आप टेंथ फेबररी से पहले जो है वो रिज़ल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं फॉर श्योर, ठीक है। अगर फिर I B P S clerk की बात करें तो I B P S clerk का जो मेंस का रिज़ल्ट है वो फर्स्ट अप्रैल को ही आता है, क्योंकि इसमें कुछ भी वो नहीं होता है कि मेंस क्लियर करने के बाद कुछ इंटरव्यू है या कोई प्रोसेस है, तो इसलिए इनका जो फाइनल रिज़ल्ट है वो फर्स्ट अप्रैल को ही आता है, क्योंकि ibps जो है IBPS clerk का, IBPS PO का, I B P S S O का, सबका रिज़ल्ट तभी निकालती है एक साथ। I B P S S O का भी जो मेंस है वो थर्टीएथ को है और उसके बाद भी उसमें भी इंटरव्यूज़ होते हैं, तो इसलिए जो फाइनल रिज़ल्ट है वो तब तक आएगा। <clears throat> तो क्लर्क वालों के लिए तो आपको वेट करना पड़ेगा फर्स्ट अप्रैल तक। बट हाँ, अगर जिनका I B P S P O का मेंस अच्छा गया है, मैं उनको रिकमेंड यही करूँगा कि आप लोग रिज़ल्ट का वेट मत करिए, क्योंकि इंटरव्यूज़ का इंटरव्यूज़ की तैयारी करने लगिए, क्योंकि इंटरव्यूज़ में भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता है, ठीक है। क्यों तो इसलिए बेटर है कि आप इंटरव्यू की तैयारी करने लगिए, और ताकि फिर आपको जो टाइम है, क्योंकि पेपर देने के बाद आपको आइडिया होता है कि आपका कैसा गया। अगर आपने अच्छे अटैम्प्ट्स करे हैं तो आपको पता है कि हाँ आपका निकल सकता है। तो it's better कि आप I B P S P O mains की इंटरव्यू की तैयारी करें। और हो सकता है कि आप में से बहुत से लोगों का S B I P O mains भी निकल गया हो, तो तो और भी अच्छा है कि आपके दोनों जो इंटरव्यूज़ की प्रिपरेशन है वो साइड बाय साइड हो जाएगी, ठीक है।
और वो लोग जो जिनका अच्छा नहीं गया है, जो या जो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं कि उनका निकलेगा IBPS PO का मेन, उनके लिए बेटर है कि आप नेक्स्ट अटैम्प्ट के लिए तैयारी करने लगे। अभी उससे पहले ESIC की वैकेंसी आई हुई है, ESIC के लिए प्रिपेयर करिए। मार्च में उसका जो है वो पेपर होना है, फिर CGL भी है, और फिर इस बीच में फर्स्ट हाफ में काफ़ी पेपर आ जाएंगे, SBI clerk भी आ जाएगा और होपफुली RBI assistant भी आ जाएगा। तो काफ़ी जो पेपर्स हैं वो आने वाले हैं, ठीक है। और अब अगर हम लोग कट ऑफ की बात करें तो देखिए, कट ऑफ का डिस्कशन करना बहुत ही वेग चीज़ है आज के टाइम पे, क्योंकि इसमें हमें नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगर हमने जो अटेम्प्ट कर दिए हैं अब वो कट ऑफ के बेसिस पे हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे हम सभी देख रहे हैं कि आजकल सारे पेपर्स की कट ऑफ जो है वो ऊपर ही जा रही है या कुछ भी हो रहा है। मतलब IBPS PO की प्रीलिम्स की कट ऑफ तो काफ़ी नीचे चली गई, बट IBPS clerk की कट ऑफ है काफ़ी जगह काफ़ी स्टेट्स में ऊपर चली गई। तो कट ऑफ का डिस्कशन करना इस समय कुछ भी नहीं, क्योंकि आपको भी पता है नॉर्मलाइजेशन हो रहा है, सब कुछ हो रहा है इस समय। तो वो उस डिस्कस डिस्कशन में पढ़ने से अच्छा है कि हम लोग अपनी अगर अच्छा गया है तो मेंस के इंटरव्यू की तैयारी करें, और अगर अच्छा नहीं गया है तो बेटर है कि हम नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए प्रिपेयर करने लगें अभी से ही, ठीक है। तो ये रही जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर इसके रिगार्डिंग कुछ भी और पता चलता है तो मैं डेफिनेटली आपको अपडेट कर दूंगा, और अगर आपको कुछ भी और डाउट है या कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके मुझे यहाँ पे पूछ सकते हैं। Thank you and all the best.